तो भाई लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को यामा आर फाइव के दो कलर दिखाए थे, वो ब्लू वाला और रेड वाला, जिसमें स्पार्कल स्पार्कल वाले डॉटेड आर थे। तो उसी के दो दिन बाद अपना ये मेजेंटा वाला न्यू कलर लॉन्च हुआ था। आज इस गाड़ी के बारे में बात करेंगे, इतनी मिनिमम डाउन पेमेंट देके आप इस गाड़ी को ग्रैब कर सकते हो और क्या क्या नए चेंजेस इस गाड़ी के अंदर आए हैं और कितना प्राइस इंक्रीज हुआ है और ये जो कलर है वो एक्चुअल में किन लोगों के लिए है, किन लोगों के लिए नहीं, वो सारी की सारी बातें करेंगे आज इस वीडियो में। और थोड़ा सा एक छोटा रिव्यू भी करेंगे कि जिन लोगों को नहीं पता आर फाइव में क्या क्या चीज़ें हमें मिलती हैं और गाड़ी के मुकाबले अच्छी, वो आज आप सारे लोगों के मिथ जितने भी हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और सबसे पहले इस गाड़ी के 360 व्यू देख लो कि गाड़ी एक्चुअल में दिखने में कैसी है और कैसी नहीं है। जो लोग सोच रहे हैं ना कंफर्टेबल बाइक, तो वो तो थोड़ा सा इस वीडियो को स्किप कर देना, क्योंकि कंफर्टेबल बाइक तो ये बिल्कुल भी नहीं है। अब हाँ, अगर पुरानी वाली वी थ्री से मैं कंपेयर करूँ तो ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है कि हाँ, उसका जो हैंडल पोस्चर था वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव था, पर अब इसका जो पोस्चर है वो थोड़ा सा अपराइट हो गया, एक से दो एम एम तक ऊपर हो गया। तो थोड़ा बहुत वी थ्री के मुकाबले या आप आर वन फाइव एस लेते हो ना, उसके मुकाबले इसका जो हैंडल है वो थोड़ा सा अपराइट आप लोगों को देखने के लिए मिलने वाला है। ग्लॉसी में आपको कुछ भी पार्ट नहीं मिलेगा, ग्लॉसी में सिर्फ इसका आगे वाला जो फ्रंट मडगार्ड है यही मिलेगा ग्लॉसी ब्लैक में। बाकी जितना भी इसका बचा हुआ पोर्शन है वो सारा का सारा मैट में है और मैट में थोड़ी सी केयर ज़्यादा होती है, पर जो उसके लुक्स हैं वो ग्लॉसी से हमेशा ज़्यादा निकल के आते हैं और वो सदाबहार भी रहते हैं। ये एक चीज़ देखने वाली है। प्राइस की बात करूँ तो इस गाड़ी को अगर आप ऑन रोड अगर मैं देखूं तो दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास आपको ये Delhi में देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी अगर जिस बाइक को ये गाड़ी चाहिए या यामा की और भी कोई गाड़ियाँ चाहिए या आर थ्री वगैरह भी बुकिंग करानी हो, Delhi में पहली लेनी हो, तो भाई शोरूम पे जाके कॉन्टैक्ट वगैरह करके आप अपनी गाड़ी के बारे में डिटेल ले सकते हैं और गाड़ी को बुक करा सकते हैं। ये रही पहली बात। और जो नॉर्मल आर वन फाइव एम है ना, ये देखो ये तो वर्जन फोर वाला मॉडल है, ये आर वन फाइव एम वाला मॉडल नहीं है। वर्जन फोर में और एम में ना एक मेजर डिफरेंस है, वो है भाई एलईडी इंडिकेटर्स का और अपना टीएफटी मीटर का। तो जिन लोगों का बजट थोड़ा सा तंग रहता है, क्योंकि ये एम के मुकाबले अच्छी खासी सस्ती है, मतलब आठ से दस हज़ार रुपये ये सस्ती है। अगर आप एम छोड़ के इस, इसकी तरफ जाओगे तो आपको ये नेगेटिव डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी, है तो ये भी डिजिटल चीज़ें सारी वही दिखाएगी, पर इसके अंदर आपको कलर टीएफटी नहीं मिलेगा। कलर टीएफटी आपको सात आठ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पर मिलेगा। दूसरा जो चेंजेस मैंने बताया था कि ये है आ, मतलब एम के मुकाबले इंडिकेटर, पर अगर आप एक हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दोगे तो इसके अंदर भी आपको एलईडी इंडिकेटर लगा के आपको गाड़ी ऑन रोड जब आप लेने जाओगे ना तो आपको वैसी मिल जाएगी लगा लोगों के, एक दो हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, वो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं भी करेंगे। तो ये सारी चीज़ें रही गाड़ी की। मार्केट को क्यों ग्रैब कर रही है गाड़ी यामा आर वन फाइव स्पेशली, क्योंकि इसके जो लुक्स हैं वो भाई कभी भी मेरे को अभी तक नहीं लगता कि 400 सीसी तक की भी अगर किसी गाड़ी से कॉम्पीट करो ना सिर्फ और सिर्फ लुक्स को लेके, तो अभी भी इससे अच्छे लुक्स किसी के बहुत प्यारे से लुक्स हैं। और इसका बॉडी पोस्चर इस टाइप का है, जस्ट लाइक मैं बैठ के दिखाता हूँ कि आप ना बहुत ज़्यादा टक इन हो जाते हो गाड़ी के साथ, यूज्ड हो जाते हो। जब आप चलाते हो ना तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो चलाने में बढ़ जाता है। जैसे अदर गाड़ियों में क्या आता है, किसी का हैंडल काफ़ी ज़्यादा आगे है तो शॉर्ट राइडर्स को उसमें प्रॉब्लम रहती है, किसी की सीट हाइट बहुत ऊंची है तो उसमें शॉर्ट राइडर्स को प्रॉब्लम रहती है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें ना एक मतलब जो भी देखो, चेसिस देखो या फ्रेम देखो, वो इस तरीके से डिज़ाइन है कि नॉर्मल बंदा भी अगर चलाता है, अगर वो हाई स्पीड पे भी चलता है तो कोई इसको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। हाई स्पीड से याद आया, इस गाड़ी के अंदर आपको यूएसडी सस्पेंशन मिल जाते हैं और साथ ही साथ जो फ्रंट टायर है वो 100 सेक्शन का मिल जाता है, 100 70 17। और पीछे वाले की बात करूं तो 140 70 आर सत्रह रेडियल टायर आपको पीछे वाला मिलेगा, आगे वाला नहीं मिलेगा।
ये मैंने पहले भी अपनी कई सारी वीडियोस में बताया। इंजन जो है वो अपना 155 सीसी का liquid cool B S seven O B D sensor two वाला इंजन है, जिसके अंदर हमें 18 की बी एच पी और 14 का एन एम देखने के लिए मिलता है। ये कहने के लिए देखो, मैं नॉर्मल अपनी कई बार वीडियोस में भी बोल चुका हूँ कि अगर आप इंजन को देख रहे हो ना तो किसी भी गाड़ी के इंजन को उसके स्पेक से कंपेयर मत करना। आप उस गाड़ी को चलाना, उस गाड़ी को फील करना, तब आपको अच्छे से पता चलेगा कि स्पेक्स में क्या लिखा जाता है और चलाने में जो फील होता है ना, टॉर्क और जो भी उसकी बीएचपी है, वो चलाने में ही आपको अच्छे से फील हो पाएगी, क्योंकि जस्ट लाइक इसके अंदर वीवी आता है। आप किसी और चौदह बी वाली गाड़ी, अठारह बी वाली गाड़ी को चलाओ और आप इसको चलाओ, जब इसका सेकंड वॉल्व खुलता है ना तो ये अच्छी अच्छी गाड़ियों को धूल चटा देती है। जस्ट लाइक हमने कई सारी ड्रैग रेसेस में भी देखा है कि ये एक सिंगल ऐसी गाड़ी है जो 155 सीसी होके भी 155 टॉप एंड मार देती है। मैंने खुद ने भी मार रखा है, अपने चैनल पे शॉर्ट्स भी डाले और वीडियोस भी डाली है, और कभी भी ऐसा मुझे फील नहीं हुआ कि मेरी गाड़ी डिसबैलेंस हो रही है, टैम स्लैपर आ रहा है या टैंक स्लैपर आ रहा है या मेरा ब्रेकिंग में ऐसा कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है। हाँ, पीछे वाली ऑलमोस्ट सब लोगों को थोड़ी शिकायत रहती है कि पीछे वाली गाड़ी की ना ब्रेक इतनी अच्छी नहीं है जितनी आगे वाली है। उसका भी एक रीज़न रहता है कि आज के टाइम पे लोग ना, या कभी भी पैनिक सिचुएशन होती है तो हमेशा हाथ पहले काम करते हैं, पैर बाद में काम करते हैं। तो इसलिए जो आगे वाली ब्रेकिंग है ना, उस पर 80% हम डिपेंड रहते हैं और पीछे वाली सिर्फ बैलेंसिंग के लिए होती है कि अगर आप कभी भी पैनिक सिचुएशन में फंसो या सडनली कोई डॉग आगे से आ जाए, कोई इंसान आगे से आ जाए हाईवे पे, तो हमारे हाथ पहले काम करते हैं, हमारे माइंड का कह सकते हो जो भी संतुलन है वो हाथों पे जल्दी जाता है, तो हमारी 80% ब्रेक अच्छी रहती है। तो हमें ऐसा लगता है कि पीछे वाली बेकार है, जबकि पीछे वाली बेकार नहीं है, वो सिर्फ बैलेंस के लिए होती है कि गाड़ी आपकी टेढ़ी मेढ़ी ना हो और आप गिर ना जाओ। और सीट हाइट की बात करूं तो 815 mm की सीट हाइट है, मेरी 5.5 फीट हाइट है, मेरे तो अच्छे खासे पैर आ जाते हैं। तकरीबन 3-4 सालों से मैं इसको चला भी रहा हूँ, मुझे कभी ऐसा फील भी नहीं हुआ कि मेरे को गाड़ी ट्रैफिक में चलाने में भारी लग रही है या मैं आगे पीछे करने में टैकल नहीं कर पा रहा। तो वो वाली सारी चीज़ें ना यामाहा के साथ बहुत अच्छी हैं, क्योंकि बहुत हल्की है यार। अगर डेढ़ सौ सीसी की किसी अदर गाड़ी से कंपेयर करो, ये वन फोर्टी वन के जी की है, तो एक सौ चालीस के जी की गाड़ी जो आपको इतनी अच्छी पावर प्रोवाइड करा रही है और सारी चीज़ें आपके संतुलन में हो रही है, मतलब आपके आसपास इर्द गिर्द ही हो रही है, तो फिर कोई इसमें तो मेरे को दिक्कत वाली बात लगी नहीं। एक चीज़ है जो देखने में लगता है बहुत अलग है, पर वो प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत अलग है। जैसे देखने में लगता है ये बहुत बल्कि है, इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, कि जो इसका खर्चा होगा ना वो भी बहुत ज़्यादा होगा। ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैं तीन सालों से ऑन कर रहा हूँ, मैंने पाँच सर्विस फ्री कराई, मेरी एक भी सर्विस हज़ार रुपये से ऊपर नहीं गई। उसके बाद जब मैंने पेड सर्विस कराई तो मेरी बारह सौ तेरह सौ रुपये में मेरी सर्विस हो जाती है, चाहे आप बाहर से कराओ चाहे आप कंपनी से कराओ, आराम से आपकी चौदह सौ पंद्रह सौ में सर्विस हो जाती है। तो देखने में लगता है कि गाड़ी दिखने में सुपर बाइक जैसी है, दिखने में ये ढाई लाख रुपये ले रही है, या हम खरीदते समय आपको एक बार लगेगा कि मैं पैसा ज़्यादा दे रहा हूँ, पर उसके बाद की जो चीज़ें ना वो इतनी रिलायबल है। जस्ट लाइक इसके पहले वाले बॉडी पार्ट्स थे, पीछे वाला जो पैनल है, बहुत लोगों को दिक्कत, बहुत लोगों को दिक्कतें आई कि हाँ यार पीछे वाला पैनल हमेशा गिरते ही टूट जाता है, पर वो वाले अब जितने भी नए वेरिएंट आए बी एस सेवन वाले, उसमें ये चीज़ भी रिसॉल्व कर दी हुई। तो फिर अब तो मुझे लगता नहीं कि इसके अंदर कोई दिक्कत रह गई है। प्राइस का अगर आपको लगता है कि प्राइस आपके लिए एक मेन मोटिव बन सकता है, एम टी फिफ्टीन पे भी जा सकते हो, सेम इंजन है, सारे स्पेक्स है, सारी चीज़ें मिलेंगी, बस वो आपको फेड नहीं मिलेगी, वो नेकेड मिलेगी। और आप पाँच हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा दोगे तो इसको वर्जन फोर वाला ले लो, जिसके अंदर क्विक शिफ्टर नहीं आता, इसके अंदर क्विक शिफ्टर है, इसलिए पाँच हज़ार रुपये इसके अंदर एक्स्ट्रा है। अगर आप क्विक शिफ्टर नहीं लोगे तो आप पाँच हज़ार रुपये आपके और डाउन हो जाएंगे। और आपको एकदम ही टॉप मॉडल चाहिए, मतलब वो मॉन्स्टर एडिशन वाला, वो दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास है, तो फिर वो टॉप वाली बात आ जाती है। अगर प्राइस की कोई दिक्कत नहीं है तो आप उसकी तरफ जाओ, टी एफ टी डिस्प्ले भी आएगी। क्विक शिफ्टर और ऑटो ब्लीपर में एक छोटी सी मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ कि ऑटो ब्लीपर वो होता है जिसके अंदर आप गियर डाउन भी कर सकते हो और अप भी कर सकते हो बिना क्लच दबाए, और क्विक शिफ्टर वो होता है जिसके अंदर आप सिर्फ क्लच गियर अप अप कर सकते हो, डाउन नहीं कर सकते। अगर आप ज़बरदस्ती डाउन करोगे तो आपकी गियर बॉक्स खराब हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें ज़बरदस्ती ना करें। फीचर से लेकर गाड़ी फुल्ली लोडेड है, कंपनी से लेकर आपको कभी कोई शिकायत नहीं आने वाली है। जो इसके पार्ट्स हैं वो भी अच्छे अच्छे समय तक चलते हैं। हाँ, एक चीज़ है थोड़ी सी वो आपको देखनी होगी कि अगर आप एक फैमिली पर्पस से बाइक देख रहे हो ना, जहाँ आप सोचो कि मैं अपने मम्मी पापा या कोई आपके घर में एजिड लोग हैं जिनके लिए आप इस गाड़ी को यूज़ करने के पर्पस से ले रहे हो, तो वो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात बन सकती है, क्योंकि आप सोचो इस पर मैं अपने किसी एजिड इंसान को बैठाऊँ, दादा वगैरह या कोई भी, तो वो नहीं बैठ पाएगा। वो चीज़ें देख लेना, क्योंकि उस चीज़ के लिए गाड़ी बनी भी नहीं है। अब किन लोगों के लिए गाड़ी बनी है और कौन लोग इस गाड़ी को ग्रैब कर सकते हैं वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला एक जो लोग देख रहे हैं कि मेरे को एक लॉन्ग टर्म के लिए इंजन चाहिए कि हाँ मैं अगर गाड़ी ले रहा हूँ तो मैं इसको तीन चार साल तक तो एटलीस्ट रखूँगा ही रखूँगा, इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, तो उस कंडीशन में भी आप इसकी तरफ जा सकते हो, क्योंकि यामाहा, सुजुकी, होंडा, ये सारे इंजन ऐसे हैं जितने भी जैपनीज इंजन, इनके इंजन कभी नहीं खुलते। जब एक लाख किलोमीटर गाड़ी चल जाती है तब थोड़ी बहुत दिक्कत आए तो आए, वरना अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहला रीज़न। दूसरा रीज़न, जो कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है जिसको लुक्स भी चाहिए, माइलेज भी मुझे अच्छी मिले और मेरा खर्चा भी गाड़ी कम कराए, और अगर मैं कहीं से निकलूँ लोग मुझे देखे भी और पूछे भी गाड़ी के बारे में, तो उस कंडीशन में भी आप इसकी तरफ जा सकते हैं। और बस यही कुछ इसके फीचर हैं। बाकी जो थोड़े एजेड लोग हैं वो थोड़ा सा दूर रहना। और एक पर्सनली मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि ये गाड़ी कई लोगों ने मुझे बोला कि ये लेडीज़ के लिए बनी है, या जो गर्ल्स हैं जो आजकल राइडिंग ग्रुप में गर्ल्स आ रही हैं वो खुद मॉड करा रही हैं अपनी गाड़ियों को इस तरीके से, तो उन लोगों की तरफ भी ज़्यादा हाईलाइटेड है। पर ऐसा कुछ नहीं भाई, लड़के भी चला रहे हैं, लेके चला रहे हैं, कोई कोई कभी आपको कोई टोन नहीं मारेगा कि तूने लड़की वाली गाड़ी ले ली, तो इस चीज़ को मिथ को मत फैलाओ, आराम से दोनों के लिए मस्त चलाओ गाड़ी, कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। शोरूम की डिटेल्स बाय डिस्क्रिप्शन में, और मिनिमम डाउन पेमेंट मैं बता रहा था वीडियो के स्टार्टिंग में कितनी करनी है, आप सिर्फ पचास हज़ार रुपये लेके आओ, आपका सिविल अच्छा होना चाहिए, आप इस गाड़ी को ग्रैब कर सकते हो। इस गाड़ी का साउंड सुना देता हूँ। एक्चुअल में इस गाड़ी का साउंड है कैसा, बहुत शांत स्वभाव की है। आप सोचो इसके अंदर हल्ला गुल्ला हो या अलग से कुछ आवाज़ आए, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत शांत इंजन है यार, बहुत शांत इंजन है। लोग इसमें एग्जॉस्ट लगाते हैं और एग्जॉस्ट का भी एक फ़ायदा है, अगर आप इस गाड़ी में अंदर मतलब आर वन फाइव के अंदर एग्जॉस्ट लगाते हो ना, तो इसका आरपीएम जो है बहुत लंबा जाता है, तो इसका जो साउंड है वो भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है। और एक चीज़ और, गाड़ी शांत होने का एक कारण ये भी है कि इस गाड़ी के अंदर ना भाई वाइब्रेशन नाम की कोई भी चीज़ नहीं है। वाइब्रेशन और हीटिंग इशू का कोई कोई दूर दूर तक कोई नाता नहीं है इस गाड़ी को लेके। तो अगर आप एक वाइब्रेशन फ्री गाड़ी ढूंढ रहे हो ना कि आराम से रिलैक्स मूड में गाड़ी चलाते रहो, तो उस कंडीशन में भी आप डेफिनेटली इस गाड़ी की तरफ जा सकते हो। तो बस नंबर है डिस्क्रिप्शन में, आप अपनी गाड़ी को चाहे इसको लेनी हो, चाहे आपको स्कूटी लेनी हो या कोई भी यामाहा की गाड़ी लेनी हो, तो आप क्वायरी करो एक बार, आओ या ना आओ, एक बार फ़ोन करके पूछो, बैठो बात करो, उसके बाद बताना क्या आपका फीडबैक है। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टिल then bye bye.